नमस्कार बहुत स्वागत है आपका पौरानिक माननेता के अनुसार माक्सीस पूर्णिमा पर ब्रत और पूजा करने से भगवान स्री हरी विश्नु की विशेश कृपा मिलती है और इस बार माक्सीस पूर्णिमा साथ दिसंबर बुद्धवार को मनाई जाएगी पौरानिक माननेताओं की अगर हम माने तो माक्सीस मा से ही सतियुक काल का प्रारंब हुआ था और इस दिन किया गया स्नान, दान, तब बहुत लापकारी सिद्ध होता है साथ ही इस दिन अन्य पूर्णिमा की तुलना में ये जो पूर्णिमा है 32 पूर्णिमा क्योंकि इसको 32 गुना अधिक फल देने वाला पूर्णिमा कहा गया है तो 32 पुर्णिमा या माक्सिस पुर्णिमा के दिन अगर आप भगवान सतनायन की पूजा करें, कथा करें तो सर्वोत्तम होगा, सुमूर्थ क्या है, देखें 7 दिसंबर को ही पुर्णिमा तिथी का ब्रद रखा जाएगा, और सुरुवात 7 दिसंबर को सुबह 8 बचकर 1 मिन और घर के सामने रंगोली बनाए, पूजा वाली जगा पर गंगा जल का छिड़काओ करें, और साथ ही तुलसी जी में जल अर्पित करें, गंगा जल और कच्चा दूर्थ मिलाकर, फिर भगवान विश्नु, भगवान गनेज जी, मालक्ष्मी को आप ये जल अर्पित करें उसके बाद अभीर गुलाल, चंदन, अक्षट, पुस्प, मौली और तुलसी की पत्तियां भगवान को अर्पित करें, फिर सतनयार भगवान की कथा पड़ें, और पूजा में सामिल जितने भी लोग हैं, सब को प्रसाद दें और बड़ों का आसिरबाद लें खास कर इस दिन आपको दान पुर्णी तो करना ही है, लेकिन लहस्तन प्याज मांस मदीरा अलकोहल से दूर रहना है, और अगर उपवास कर रहे हैं, आप पुर्णीमा तिती का ब्रत रख रहे हैं, तो दो पहर में भूल से भी मत सोईएगा पुर्णीमा के दिन पवित्र नदियों मश्नान करने से पुर्णी तो मिलता है, साथ ही इस दिन बहुत ही सूभ माना जाता है, आई जानते कुछ छोटा सा एक परियोग जो जीवन की मुश्किनों से आपको बाहर निकालेगा देखिए, सबसे पहले तो तुलसी जी की जब आप पुजा करेंगे, चुकि इस दिन देव दीपा वाली है तो तुलसी जी की भी विसेश पुजा होगी, एक लोटा जल, जल में थोड़ा सा दूद, दोचार बुंद, और इस दूद बले लोटे में आपको थोड़ी सी मिस पुसरी, अक्षत, चाबल के दाने और पुस्प डाल कर फूलों की पंखुरी, एक चुटकी हल्दी, जाकर तुलसी जी में अरपित कर दें, अगर कुछ ना हो तो कम सकम जल में हल्दी डाल कर ही अरपित करें, तुलसी को हिंदू धर में बहुत ही पवित्र पौधा माना ज थी है, तो विसेश प्रयोग किये जाएंगे, तुलसी की पूजा भी विसेश तरीके से की जाएगी, क्योंकि जहां भगवान विश्णु की पूजा की जाती है, वहां पर तुलसी की पूजा जरूर होती है, इसलिए तुलसी की जो पूजा है, आप कैसे करेंगे, अब इसमें एक चुटा सा टुकडा मिस्री का या फिर गुड का डाल दें और एक चुटकी हल्दी डाल दें एक चुटकी अक्षट डाल दें अब इसको तुलसी के पेड के पास जाईए ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते वे उसमें अर्पित कर दें आपके भागे को चमकाएगा आपके जीवन के सारे दुखों को समाप्त करेगा अब तुलसी मंगल ग्रह के साथ जुड़ा है तुलसी में आग का तत्तो होता है फायर तत्तो और तुलसी आपके जीवन में स्थिरता भी लाता है मन को सांती देता है खुसिया देता है प्यार देता है दन दे ताकि लक्षमी इस्थिर रहे पुड़निमाति थी मालक्षमी कीती थी मालक्षमी को सबसे पुड़ीत थी है और इस दिन अगर आप यह प्रियोग करते हैं तो लक्षमी इस्थिर रहती है और जीवन में कभी किसी जीच का अभाव नहीं होता घर में नकातमक उर्जा बढ़ चैँ तो इस दिन एक छोटा सा प्रियोग की जिए तूल्सी में पानी ले ने राफ ऴृजो से पानी से छिड़का। जिसको कहते हैं तुलसी के पौधे में की जवाब पूजा करने के बाद ये कलावा तुलसी के तने में बांदे और अपनी मनोकामना कहें कुछी दिनों में आपकी मनोकामना पूरी हो जायेगी जीवन की परिशानिया समाफ्थ हो जाएगी तो तूलसी में बहुत सारे जादोई गुन चुपे हैं वैसे तो तूलसी जी की एक चुटकी मिट्टी लेकर लाल कपड़े में बांध कर अगर इसको रख लें अपने धन के पास तो धन भी बढ़ता है और लक्ष में स्थिर हो जाती है अगर बच्चे जादा जिद करें तो तूलसी के पौधा के पास आप बच्चे को नियमीत रूप से उनका दर्शन करवाएं परणाम करवाएं और तूलसी के पत्ते सेबन करवाएं अगर आपका ब्यापार न चल पा रहा हो तब एक छोटा सा प्रियोग कीजिए तरह से तो एक बरतन में पातर में पानी ले लें उसमें 5-6 तूलसी के पत्ते आज की दिन रख कर छोड़ दे और अगले दिन आप इस पानी को पूरे ब्यापार अस्तल पर छिरकाओ करे बच प्रियोग किए जाता है तुलसी की मिट्टी से तिलग जरूर लगाए चारो दिसाओं में जयजयकार होगी आपकी विजय होगी अरफित करें लाल कपरे के ऊपर रखकर फिर थोड़ा से कुंकुम कुम अक्षत से पूजा करें और मालक्ष्मी से धन आने की प्रातना करें लाल कपड़े में बांध कर अपने तो इस सिक्क्य को संभाल के रखिएगा जब विसेश्चितिति आये तो बीच बीच में रिचार्ज करें कोई भी उपाय करते हैं प्रियोग करते हैं तो उसको रिचार्ज करने का दिन तो इसलिए क्योंकि कोई भी काम करके आप छोड़ देते हैं तो धीरे धीरे उसका जो पॉजिटीव उड़ जा है वो कम हो जाता है इसलिए अगर पहले से अपने पूजा करके रखा है सिक्का तो उसको निकाल कर फिर से भगवान के सामने रखें धूप दीप दिखा कर पू क्क्षमी को भोग लगाते हैं परशाद के रूप में सब को गरहन करते हैं तो जीवन में धन की परिशानी कभी आपको प्रिशान नहीं करती आप अगर केसर कर तो कोई बात नहीं आप हल्दी का तिलक स्रीहरी के माथे पर लगाए और उसी जो आपके उंगली में लगा रह गया है अपने माथे पर लगा ले इससे भी उनका असिरवाद आपको मिलेगा क्योंकि भगवान भाव के भूके है अब पुणिमा दिथी के दिन चुकि ये सिक्का का प्रियोग बहुत माइने रखता है तो आप जरूर करें और दिपक कम से कम पांच जगह पर जलाने का भी दाने कहां जलाएंगे पहला आप अपने घर के मंदिर में जलाएं जहां पूजा करते हैं ये दिया घीका हो तो सरवत्तम होगा इस दिपक में लाल धागे की बाती होगी और इसमें एक लॉंग होगा दूसरा दिपक तुलसी के नीचे जलाएं वो सिर्फ घीका दिया होगा लाल धागे की बाती के साथ इसमें आपको कुछ नहीं डालना है लेकिन दीपक में आसन जरूर दें तीसरा दीपक आपके घर के मुख्य दरवाजे के बाहर जलेगा और चौथा दीपक पास के देवाले में जलेगा पांचवा दीपक आपके घर के छट पर जलेगा जो पितर देवों को रास्ते में रोसनी देगा और उनका आसिरवाद आपके मार्ग में आने वाले बाधाओं को समाप्त करेगा ये दीपक छट के उपर सरसों के तिल का दिया होगा इसमें रूई की बाती होगी संबब हो तो दो चार दाने काले तिल डाल सकते हैं या फिर वैसे भी रहे तो भी चलेगा रात में सोने के पहले अपने तक्ये के नीचे एक रूपया का सिक्का जरूर रखके सोईएगा और अगले दिन इस सिक्के को किसी पास के मंदिर में जाकर रखाईएगा या किसी पेड के नीचे रख दीजेगा फेकिएगा मत क्योंकि लक्षमी का आप मान नहीं करना चाहिए दो हल्दी की गाट लाल कपड़े पे रख कर मालक्षमी को जरूर अर्पीत करें और फिर इसको धन के अस्थान पे रख दें धन की कमी नहीं होगा तो ये हल्दी का प्रियोग आपको जरूर करना है और अक्षत जो चावल है उसको एक चुटकी ले ले इसको हल्दी से कलर करके दीपक में डाल कर आप लाल धागे की बाती बना कर घी डाल कर फिर दीपक जलाएं तो जीवन की मुस्किनों से बाहर निक्षम के वक्त तुलसी क पौधे के नीचे एक घी का दीपक जरूर जलाईएंगा और इसमें संभब हो तो एक लॉंग डाल दे इससे घर में तुलसी का पौधा तो होगा जीवन में पुसियां आती देगा आप मौली धागा अगर मौली धागा नहीं है तो कच्चा सूत ले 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 और उसको थोड पौधा अच्छा है लक्षमी स्थिर रहेगी धन बढ़ेगा और साथ ही खुसियां आती रहेगी यह प्रियोग इस पूर्णिमा को आप चरूर करें और फिर चमतकार देखें तो अपने घर के मुखे दरवाजे के चौकट पर एक दीपक जरूर जलाईएगा एक दीपक पास के किसी भी भगवान के मंदिर में जला दे और एक दीपक पवित्र नदी सरोवर के किनारे जला दे तो आप भी ऐसा करें किसी भी पवित्र नदी सरोवर के पास एक दिया ज स्थान है तो वहां भी दीपक जला दें और पीपल के नीचे भी पांच जगह पर मुख्य तोर पर दिया जलाने का भी धान है अपने घर में भी धूब दिखाईए लेकिन जब आप धूब दिखाएंगे तो दिया में एक लॉंग डालकर ही दिखाईएगा फिलाल आप से भी मादेप लेकिन जब दिया मादेप लेकिन पूंगे।